हेलो गाइस, मेरा नाम है sheshank belwal और आज की इस वीडियो में मैं अपने नए फ़ोन redmi note 10 pro में एक नए अपडेट के बारे में बात कर रहा हूँ। तो अभी रिसेंटली ये कल परसों में मुझे अपडेट आया, अभी तक मैंने इंस्टॉल नहीं किया है। तो अब आज इस वीडियो में मैं इसको इंस्टॉल करूँगा और अपना फर्स्ट एक हैंड्स ऑन दूंगा इस अपडेट पे। तो देख लेते हैं अपडेट के बारे में क्या डिटेल्स हैं। तो सेटिंग्स खोलते हैं और जैसे कि आप देखते हैं अपडेट पे अबाउट फ़ोन पर अपडेट आ रहा है। और जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर miui version जो है वो है 12.0.10 स्टेबल। क्लिक करते हैं चेकिंग, और यहाँ आप देख सकते हैं कि miui version 12.5.2.0 और ये इसका एक और सीरियल नंबर, ये अपडेट आया हुआ है जिसका साइज़ है सेवन फोर्टी थ्री एम बी। तो इंस्टॉल करते हैं इसे। इसमें देख लेते हैं क्या क्या डिटेल्स हैं। तो इसमें आता है सिस्टम, सिस्टम्स के अंदर डिटेल्स हैं, आप वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हैं प्रॉपर। मैं इस पर पूरा पढ़ नहीं रहा हूँ, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ कि सिस्टम में इन्होंने कुछ इंप्रूवमेंट दिए हैं, नोट्स में दिए हैं, xiaomi क्लाउड, कैमरेज में कुछ नए फीचर्स हैं। कैमरे का मैं पढ़ लेता हूँ एक बारी। New mode for recording video, time lapse, photography as well as a new set of filter. कुछ फिल्टर्स आए हैं और इसको डाउनलोड करके फिर देखते हैं इस कैमरे में क्या क्या नया आता है। बाकी ऑन पेपर जो ये सारी बातें लिखी गई हैं वो तो देखते ही हैं। तो बात करते हैं अब सीधा इसको इंस्टॉल करते हैं। तो डाउनलोड अपडेट, इसको मैं अपने वाईफाई से कनेक्ट कर लेता हूँ। वाईफाई से ये कनेक्ट हो चुका है और डाउनलोडिंग, तो आप देख सकते हैं डाउनलोडिंग स्टार्ट हो गई है और इसको डाउनलोड होने देते हैं और फिर उसके बाद इसको मैं इंस्टॉल करता हूँ। मिलते हैं इस थोड़ी देर बाद और देखते हैं इसको कितनी देर में इंस्टॉल होता है। तब तक ये डाउनलोड। तो गाइस 3-4 मिनट के बाद ही ये अपडेट डाउनलोड हो चुका है। तो हम सेटिंग्स में ही हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। अपडेट पे क्लिक करता हूँ और इस अपडेट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये डाउनलोड हो चुका है और इसे कर देते हैं रिबूट नाउ और देखते हैं ये कितनी देर में इंस्टॉल करता है अपडेट। तो आप देख सकते हैं रिबूट हो चुका है, हल्का सा वाइब्रेट भी किया फ़ोन ने। तो इसको होने देते हैं और देखते हैं कितनी देर में अपडेट होता है और इंस्टॉल होने के बाद मैं दोबारा मिलता हूँ आपसे। तो गाइज़ इंस्टॉल तो ये अब हो गया है। इंस्टॉल सच में बहुत फास्ट हुआ ये और मेरे ख्याल से 3 या 4 मिनट के अंदर ही ये इंस्टॉल हो गया। तो आप देख सकते हैं updated MIUI successfully and click करते हैं तो यहीं वो सारी चीज़ें आ गई हैं। तो अब बात करते हैं ओवरऑल फीचर्स की कि क्या है। तो सबसे पहले जैसे ही मैंने इसे इंस्टॉल किया तो मैं देख रहा हूँ कि मेरा जो वॉलपेपर है वो चेंज हो गया है। अगर मैं लॉक स्क्रीन की बात करता हूँ तो लॉक स्क्रीन पे भी बहुत चेंज हो चुका है। तो फिंगरप्रिंट की बात करते हैं तो फिंगरप्रिंट पहले की तरह तेज़ ही है और कोई लैग वैग नहीं नज़र आ रहा है। बात करते हैं सीधा सेटिंग पे, अबाउट फ़ोन। तो आप देख सकते हैं MIUI 12 का जो लोगो है वो थोड़ा सा चेंज हो चुका है और सिक्योरिटी अपडेट्स भी थोड़े से चेंज हुए हैं और M I two M I U I twelve point five point two का आपको यहाँ पर नाम देखने को मिल रहा है। ऑल स्पेक्स पे जाते हैं तो सेम वही चीज़ें आ जाती हैं जो कि पहले एम आई ट्वेल्व पॉइंट ज़ीरो में थी। बात करते हैं ओवरऑल फीचर्स के बारे में। तो हाँ, फ़ोन ठीक लग रहा है, एक रिफ्रेशिंग सा लुक आ रखा है, जैसे वॉलपेपर इन्होंने चेंज कर दिया अपने आप, तो उस हिसाब से लग रहा है कि हाँ भाई कोई चीज़ अपडेट हुई है नहीं फ़ोन के अंदर। और थोड़ा सा मैं ये देख रहा हूँ कि सेटिंग के अंदर थोड़ा सा डार्क से हो गए हैं जो इसके टेक्स्ट हैं वो। और थीम्स पे जाते हैं तो कुछ नहीं है, वॉलपेपर पे जाते हैं, अपने इनबिल्ट वॉलपेपर देखते हैं अगर मिल जाए तो। यहाँ पे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें जो ये सर्कुलर वाले जो भी वॉलपेपर हैं वो यहाँ ऐड हो गए हैं। तो किसी एक को इंस्टॉल करता हूँ यहाँ पे, अप्लाई अप्लाई करते हैं, सेट बोथ। तो अच्छा है फीचर, अच्छा है वॉलपेपर, काफ़ी बेटर लग रहा है। और ओवरऑल फीचर्स यही हैं कि इसके अंदर थोड़ा से बग फिक्सेस जो भी चल रहे थे बीच में, थोड़ा कैमरा इम्प्रूवमेंट, वो सब में थोड़ा फ़र्क दिया गया है। और देख सकते हैं थोड़ा सा बेटर लग रहा है मुझे कैमरा यहाँ पर देखने पे, थोड़ा लो लाइट पे इन्होंने वर्क किया है। और यहाँ आप देख सकते हैं थोड़ा सा सिक्सटी फोर एम पी पे फ़र्क दिया गया है, लग रहा है थोड़ा अच्छा, मैं जिस हिसाब से यूज़ कर रहा था फ़ोन। तो रही बात इन सब चीज़ों की, अब इसका हम वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ वाला जो सिस्टम है वो ऑन कर लेते हैं। मैं यूजुअली इसे ऑन ऑफ ही रखता हूँ क्योंकि थोड़ा सा बैटरी का बैटरी बचानी है तो इस वजह से। तो आप देख सकते हैं तो काफ़ी वही पहले जैसी बात है, फुर्ती है वही वाली। हाँ, तो ओवरऑल फीचर्स की बात करूँ तो काफ़ी हद तक बेटर हो गया फ़ोन, पहले भी सही था। और ये मेजर इम्प्रूवमेंट्स तो नहीं कहूँगा, हाँ थोड़ी थोड़ी चीज़ों पे फ़र्क किया है। और रही बात दूसरी चीज़ों की, तो हाँ ये इंटरनली थोड़ा सा फ़ोन को स्टेबल रखेगा और थोड़ा नए सिक्योरिटी पैचेस आ गए हैं और ये काफ़ी हद तक एक सही अपडेट है वैसे देखा जाए तो।
तो बस इसी वीडियो में यही है सारे फीचर्स जो कि बताते हैं इसमें। तो अगर वीडियो ज़रा सी भी हेल्पफुल लगे और ये अपडेट में कितना टाइम लेता है, कितना क्या है और क्या क्या फीचर्स हैं, तो thank you for watching guys and मिलते हैं अगली वीडियो में। और thanks for watching again, peace.